हेलो दोस्तो टेकनलोजी और मसीन्स की दुनिया में आपका स्वागत है दोस्तो आज में आपके लिए निर्मार प्रक्रिया में यूज होने वाले अमेजिंग मसीन्स और टूल्स लेकर हाजिर हूँ जो सच मुझ आपको पसंद आएंगे तो लाश तक वीडियो जरू देखे गा नमबर वन गुटा ड्राइ टेक दोस्तो इस तकनिक का इस्तमाल खास दोर पर घरों में आने वाले सीलन को रोकने के लिए किया जाता है दोस्तो आप सभी को पता ही होगा कि घर के अंदर सीलन आने के मुख्य कारण घर के निउ में नमी का एकट्टा होना होता है तो ऐस में इस विशेस प्रकार के धांचों को फस बनाने से पहले नीचे बिचाया जाता है और दो मोटे सक पाइप को इनके नीचे रख दिया जाता है जिसके एक साइट से बाहर की हवा इस प्लास्टिक के धांचे से नीचे जाती है और निउ में एकत्रित नमी को दूसरे से बाहर निकालते जाती है जिसका जमीन के नीचे नमी इखटा हो नहीं पाती और दिवारों पर सीलन आना रुख जाता है इन खास प्रकार के धांचों को मसीन में सबसे पहले बनाये जाता है जो की बहुत मजबूत होते हैं जिसका इनके उपर बिचे कांक्रित का वजन य दूस्तों अपने घरों को सभी एक अट्रेक्टि लुक देना चाहते हैं तो इसी तरह से दिवारों से सीलन रुखने वह दिवार को एक अट्रेक्टि लुक देने के लिए इस खास तकनिक का यूज किया जाता है जिसके लिए सबसे पहले मेटल के इन पट्टियों को दिव ये हो जाने के बाद इट की तरह दिखने वाले इन पट्टियों को कुछ इस तरह से इन पर चिपका देते हैं और इन दरारों को भरने के लिए सिमेंट का पेस्ट बना लेते हैं और फिर इन दरारों को सिमेंट से भर देते हैं इस तरह से अंतिम फिनिसिंग के बाद इन दिवारों का जो लुक आता है वा सचमुझ देखने लाइक होता है दोस्तों आप सभी को पता ही होगा कि कई बड़े मैदानों पर नकली खास पिछाये जाता है जो कि असली खास की तुलना में फायदेमंद होता है क्योंकि असली खास की दिखभाल में काफी ज़्यादा खच चाता है और अधिक धूप में खास सोखने भी लग जाती है इस नकली घास को मैदानों पर बिच्छा तो दिया जाता है पर उसे सफाई से उठाने का काम करती है यह TRS मसीन यह मसीन इन घासों का बंडल बनाते जाती है और उसे एक जगह पर इखटा भी करते जाती है जिने बाद में आउट डोस गेम होने पर फिर से बिच्छा दिया ज